मैं अंजुल अग्रवाल SARV EDUCATION से। हम कर रहे थे 11th स्टैंडर्ड Microeconomics का चैप्टर theoryofdemand. इस चैप्टर में बेसिकली हम कंज्यूमर की demand को समझने की कोशिश कर रहे थे। लास्ट लेक्चर में हमने कुछ टर्म्स डिस्कस की, जैसे demand क्या होता है, क्वांटिटी डिमांडेड का क्या मतलब होता है, demand स्केड्यूल, demand ग्राफ या demand कर्व कह सकते हैं जिसे हमने इन सभी चीज़ों के बारे में समझने की कोशिश की। आज के लेक्चर में हम समझेंगे demand function. बेसिकली सिंपल भाषा में हम समझने वाले हैं कि एक जो कंज्यूमर की demand है, क्या-क्या डिफरेंट factors है जो उस demand को अफेक्ट करते हैं। हाँ, एक demand, आप demand से हम लोग क्या समझे थे कि ऐसी कोई भी डिज़ायर जो आप विलिंग हो पूरी करने के लिए और आपके पास परचेजिंग पावर भी है उस demand को पूरा करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर सौ रुपये की चॉकलेट है, आपके पास सौ रुपये भी है और आप चॉकलेट लेना भी चाहते हो, तो वो आपकी क्या बन जाएगी, demand बन जाएगी। इतना हम बिल्कुल समझ चुके हैं। तो बेसिकली आज के हमारे लेक्चर का सवाल क्या है कि हमारी ये जो demand है, कौन-कौन से factors है जो इसे अफेक्ट करते हैं, कौन-कौन सी चीज़ें। देखो, हमने डेफिनेशन में क्या पढ़ा था, demand is a desire backed by purchasing power and consumers willingness to purchase it, right. तो हमें इसी के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम यहीं से समझने की कोशिश करें कि हमारी जो demand है उसको क्या-क्या अफेक्ट कर रहा है। आप मार्केट में कुछ लेने जा रहे हो, कुछ demand कर रहे हो, तो क्या-क्या factors उसे अफेक्ट करेंगे, क्या-क्या हमारे दिमाग में आते हैं। यार एक तो हमें price पता होना चाहिए, हाँ, कि मैं इस चीज़ की demand कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता। Price तो पता होना चाहिए ना कि दस रुपये की चीज़ है, बीस रुपये की चीज़ है, तीस रुपये की चीज़ है। और क्या पता होना चाहिए कि आपकी पॉकेट में पैसे कितने हैं, income क्या है आपकी। और क्या पता होना चाहिए कि आप क्या लेना चाहते हो, मार्केट में गए हो, लेने क्या गए हो, आपका टेस्ट क्या है, आपकी प्रेफरेंसेस क्या है। तो बेसिकली हम यही समझने वाले हैं कि ऐसे जो ये डिफरेंट डिफरेंट factors हैं जो हमारी demand को अफेक्ट कर रहे हैं, ये क्या अफेक्ट डालते हैं हमारी demand. फॉर एग्जाम्पल कि आपको जो चॉकलेट पसंद है, जिस चॉकलेट की आप demand कर रहे हो, जिसका price दस रुपये है, उस चॉकलेट का price दस रुपये से बढ़कर कितना हो गया, बीस रुपये हो गया। तो आप अपनी demand रिड्यूस करोगे कि नहीं करोगे? जब भी कोई चीज़ कॉमन लाइफ में, आलू प्याज का एग्जाम्पल उठा लो, सब्जियां जब महंगी हो जाती हैं, कोई पर्टिकुलर सब्जी महंगी हो गई, तो हम क्या वो सब्जी परचेज करते हैं? हम कोई और सब्जी लेने लगते हैं कि यार नहीं ये महंगी हो गई आज, इस बार प्याज महंगे, कोई बात नहीं, प्याज छोड़ो गोभी बना लेंगे।
हाँ, तो बेसिकली देखो price का हमारी demand पे क्या अफेक्ट पड़ रहा है। अगर चीज़ों का price ज़्यादा हो रहा है, चीज़ें महंगी हो रही हैं, तो हम उसका demand क्या कर देते हैं, रिड्यूस कर देते हैं। ऐसे ही जैसे सेल्स हो जाती हैं या फिर कोई ऑफ चल रहा है, डिस्काउंट चल रहा है, तब हम क्या करते हैं, ज़्यादा शॉपिंग करते हैं। हाँ, तो बेसिकली यहाँ पे क्या हुआ, price के कम होने से हमारी demand क्या हो गई, बढ़ गई। तो एक सिंपल शब्दों में हमने क्या एस्टैब्लिश किया कि हमारी जो demand है उस पर price कैसा अफेक्ट डाल रहा है, इन्वर्स अफेक्ट डाल रहा है। Price के बढ़ने से demand घट रही है, demand किसके इसमें बढ़ रही है, जब हमारा price कम हो रहा है। समझे हम लोग इतनी बात कि price कैसे हमारी demand को अफेक्ट कर रही है। और हमने किसकी बात की थी, income की बात की थी। Income हमारी demand को कैसे अफेक्ट करती है, एक एग्जाम्पल लेते हैं। मेरे पास पहले कितने रुपए थे, हर मंथ मेरे पास दस हज़ार रुपये आ रहे, तो मैं कुछ चीज़ों की अलग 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 चीज़ों की demand कर रही थी। अब ये दस हज़ार रुपये बढ़कर कितने हो गए, ट्वेंटी थाउजेंड हो गए। तो मुझे बताओ कि जो मैं demand पहले कर रही थी टेन थाउजेंड रुपीज़ में, वो बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? अगर हर महीने मैं दो टी शर्ट्स ले रही थी, तो अब क्योंकि मेरे पास ज़्यादा पैसे, मैं शॉपिंग ज़्यादा करने वाली हूँ कि नहीं करने वाली? हाँ, तो बेसिकली क्या होता है, income हमारी demand को कैसे अफेक्ट करती है, income हमारी नॉर्मल गुड्स की demand को बढ़ा देती है। बेटर income होगा तो आप स्पेंड भी बेटर करोगे ना। अच्छा, यहाँ पर एक छोटा सा टर्म मैंने यूज़ किया, नॉर्मल गुड्स। क्यों? नॉर्मल गुड्स का क्या मतलब है? देखो, अगर हम एक नॉर्मल एग्जाम्पल ले कि आप ना हर रोज़ क्या करते हो, दस रुपए का बर्गर खाते हो चाइनीज़ कॉर्नर से। हाँ, आपकी मंथली सैलरी वन थाउजेंड रुपीज़ है, आप हर रोज़ क्या करते हो, दस रुपए का बर्गर खाते हो। अब जो आपकी मंथली income है वो बढ़कर कितनी हो गई, चार हज़ार हो गई। वन थाउजेंड से कहाँ चली गई, बेटर होके फोर थाउजेंड पे चली गई। आपने क्या बिहेवियर शो किया, आपने कहा यार चार हज़ार है अब मेरे पास, आपने वो दस रुपये का बर्गर छोड़ के आप एक रेस्टोरेंट में अच्छा डिनर करने लग गए। तो यहाँ पर हमने तो ये बोला था ना पहले कि income बढ़ने से क्या होगी, demand बढ़ जाएगी, यानी कि आपको क्या करना था, आपको बर्गर का demand बढ़ाना था, पर आपने क्या किया, आप बर्गर से शिफ्ट हो गए एक रेस्टोरेंट के डिनर पे। ऐसा क्यों हुआ? हाँ, इससे हमें क्या पता लग रहा है कि income हमेशा ये इफेक्ट नहीं दिखाती कि चीज़ों का हम demand बढ़ा देंगे। हाँ, ये सेपरेशन किस बेसिस पे हो रहा है, देखो जो हमारी इन्फीरियर गुड्स होते हैं, यहाँ पे हमारा बर्गर क्या है, इन्फीरियर गुड है। हम जंक फूड खा रहे थे, अनहेल्दी फूड खा रहे थे because वो सस्ता था।
लेकिन जब आपकी income बेटर हो गई, आप ज़्यादा चीज़ें अफोर्ड कर सकते हो, तो बेसिकली आप क्या करोगे, आप बेटर की तरफ शिफ्ट हो जाओगे। आप इंफीरियर गुड्स की कंजम्पशन बढ़ाने से, बढ़ाने की जगह क्या करोगे, हटा दोगे इंफीरियर गुड्स को या कम कर दोगे, बोलोगे यार नॉर्मल गुड्स, बेटर गुड्स। हाँ, तो income के अफेक्ट को हमें समझने के लिए ना गुड्स को समझना बहुत ज़रूरी। हम कहते हैं कि income बेटर होने से हम कंजम्पशन बढ़ा रहे हैं, जैसे मैंने अपनी शॉपिंग बढ़ा दी, लेकिन हर गुड्स के साथ ऐसा नहीं होगा। कई बार आप क्या करोगे, आप नॉर्मल दाल खा रहे थे, लेकिन बेटर income होने की वजह से आप बोल रहे हो यार घर में ऑर्गेनिक खाना आना चाहिए, ऑर्गेनिक दालें आनी चाहिए। हाँ, इसमें क्या हुआ, आपकी जो नॉर्मल दाल थी आपने उसकी कंजम्पशन बढ़ाई नहीं, demand बढ़ाई नहीं, इंस्टेड क्या किया, आप ऑर्गेनिक दालें खाने लग गए, क्योंकि नॉर्मल दाल क्या हुई यहाँ पर, इंफीरियर गुड हुई। हाँ, तो बेसिकली हमने क्या समझा कि demand को income कैसे अफेक्ट करेगी। इंफीरियर गुड्स के केस में आप क्या करोगे, अपनी demand को रिड्यूस कर दोगे उस गुड के लिए, या मे बी करना ही बंद कर दोगे। और नॉर्मल गुड्स के केस में जो आपकी नॉर्मल गुड्स है उनकी demand को आप क्या करोगे, income बेटर होने की वजह से अब आप ज़्यादा खर्च कर सकते हो, आप उन्हें बढ़ा दोगे। बिल्कुल समझ आ रहा है हमें कि price कैसे अफेक्ट कर रही है हमारी demand को, income कैसे अफेक्ट कर रही है हमारी demand को, और क्या चीज़ें अफेक्ट करती हैं, Taste & Preferences, यानी कंज्यूमर का जो टेस्ट होता है, जो प्रेफरेंसेस होता है, वो भी demand को अफेक्ट करता है। कैसे भाई? Taste & Preferences को हम क्या समझते हैं? आप मेरे को एक बात बताओ, अब विंटर सीजन आने वाला है, विंटर सीजन में जब आप शॉपिंग के लिए जा रहे हो, आप वुलन क्लोथ्स प्रेफर करोगे या समर क्लोथ्स प्रेफर करोगे? ऑब्वियसली हमारा जवाब क्या होगा कि हम वुलन क्लोथ्स प्रेफर करेंगे। हाँ, तो मार्केट में हम किस चीज़ की demand कर रहे हैं? वुलन क्लोथ्स की। ये जो हमारी demand है इसको किसने अफेक्ट किया है? हमारी प्रेफरेंसेस ने। तो हमारी Taste & Preferences को बेसिकली बहुत सारी चीज़ें बनाएंगी, जैसे मार्केट में कोई नई इन्वेंशंस आ गई हैं, ठीक है, बेटर टेक्नोलॉजी आ गया है, या फिर फैशन में कोई चेंज आ गया है। तो ऐसी जो भी चीज़ें हमारे Taste & Preferences को बना रही हैं, वो चीज़ें भी हमारी demand को क्या करेंगी, अफेक्ट करेंगी। हाँ, बेसिकली अगर हम बात करें आज से दस साल बाद कि इलेक्ट्रिक कार्स ही बहुत ज़्यादा फंक्शन में आ जाती है, पेट्रोल कार्स क्या हो जाती हैं, कम हो जाती है। तो पेट्रोल कार्स की demand को किसने अफेक्ट किया है? इलेक्ट्रिक कार्स की नई इन्वेंशन में, क्योंकि हमने क्या किया, अपना प्रेफरेंस चेंज कर लिया। हम बोल रहे हैं एनवायरनमेंट फ्रेंडली लोग हैं और हम लोग इलेक्ट्रिक कार्स यूज़ करेंगे। हाँ, तो बेसिकली प्रेफरेंसेस में चेंज आया, इस वजह से हमारी demand क्या हो रही है, अफेक्ट हो रही है। तो demand को हम ऐसे भी एनालाइज कर रहे हैं कि जो हमारे Taste & Preferences हैं वो भी हमारी demand को क्या कर सकती है, अफेक्ट कर सकती है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है Price of Related Goods. इसका क्या मतलब है कि जो हमारी गुड्स है वो आपस में कुछ इस तरीके से रिलेटेड है कि अगर एक गुड के price में कुछ भी चेंज आ रहा है तो हम क्या कर रहे हैं, दूसरी गुड की demand को भी अफेक्ट होने दे रहे हैं। हाँ, बेसिकली कोई बात नहीं, हम इस पॉइंट को एग्जाम्पल से समझते हैं कि देखो हमारे पास एग्जाम्पल क्या है, एक तो कोक है और एक पेप्सी है, दोनों का price कितना है, ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ है। अब हम करते हैं थोड़ा सा चेंज। अगर मैं कहूँ कि आपका ये जो कोक है ये फोर्टी रुपीज़ का हो गया सेम बॉटल, और पेप्सी ट्वेंटी की है, तो बेसिकली कोक के price इंक्रीज होने से पेप्सी पे क्या फ़र्क पड़ेगा, लोग पेप्सी का demand बढ़ा देंगे क्योंकि कोक महंगा हो गया, दोनों ही सॉफ्ट ड्रिंक्स है, दोनों ही लोग पीने के लिए इस्तेमाल कर रहे थे। तो बेसिकली एक गुड के price बढ़ने से दूसरी गुड की demand क्या हो गई, इंक्रीज हो गई। हाँ देखो पेप्सी में कोई चेंज नहीं आया था, लेकिन ड्यू टू कोक में चेंज आने की वजह से पेप्सी का क्या हो गया, demand इंक्रीज कर गया। इसी तरीके से एग्जाम्पल ले ले अगर हम कि जो कोक है ये भी ट्वेंटी रुपीज़ का है, पेप्सी भी ट्वेंटी रुपीज़ की, कोक का price डिक्लाइन करके टेन रुपीज़ पे आ गया, तो पेप्सी की demand पे कुछ फ़र्क पड़ेगा क्या? हाँ, लोग पेप्सी की demand कम करने लगेंगे क्योंकि वो बोलेंगे यार ये ट्वेंटी रुपीज़ की है, टेन रुपीज़ का है, यार कोक लेते हैं। हाँ, तो बेसिकली जिन गुड्स को हम इंटरचेंजेबली यूज़ कर सकते, एक गुड को दूसरे गुड से सब्स्टिट्यूट करने के लिए हम रेडी होते हैं, उन गुड्स के लिए कैसे हमारा demand अफेक्ट करता है, एक गुड की price बढ़ने से दूसरे गुड का demand इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि लोगों ने क्या किया, जिस गुड का price बढ़ा उसे सब्स्टिट्यूट कर दिया दूसरे गुड से। और वैसे ही अगर एक गुड का price डिक्लाइन किया है तो दूसरी गुड की demand भी क्या कर जाएगी, डिक्लाइन, क्योंकि लोग सेकेंड गुड को क्या करेंगे, सब्स्टिट्यूट कर देंगे फर्स्ट गुड से जिस गुड का price डिक्लाइन किया है। बिल्कुल समझ पा रहे हैं हमें कि कैसे गुड्स का आपस में कुछ ऐसा रिलेशन है कि एक गुड में कुछ भी चेंजेस आने से दूसरी गुड भी क्या हो रही है, अफेक्ट हो रही है। और गुड्स में क्या रिलेशन माना जाता है, इसे तो हमने बोल दिया ना कि ये substitutegoods है। और कौन से गुड्स होते हैं, अगर हम बात करें एक नूडल्स की, ये नूडल है और इसमें एक्सटर्नली एक मसाला मिलता है जिससे ये नूडल बनता है, राइट। तो अगर हमारा जो नूडल फोर्टी रुपीज़ का है, इसका price गिर जाए, डिस्काउंट आ जाए और ये ट्वेंटी रुपीज़ का मिलने लगे, तो बेसिकली लोग क्या करेंगे, नूडल ज़्यादा खरीदेंगे ना। अब मुझे एक बात बताओ, जब लोग नूडल ज़्यादा खरीदेंगे तो उसमें डलने वाला मसाला भी ज़्यादा बिकेगा कि नहीं बिकेगा? तो बेसिकली यहाँ पे हुआ क्या, नूडल का price घटा, नूडल की demand क्या हो गई, बढ़ गई। और साथ ही जबकि मसाले के price में कोई चेंज नहीं आया था, फिर भी मसाले की demand क्या हो गई, बढ़ गई। तो बेसिकली जो गुड्स एक दूसरे को ऐसे कॉम्प्लीमेंट करती हैं, जो हैंड इन हैंड जा रही हैं, जिसमें एक गुड की demand बढ़ने की वजह से दूसरी गुड की demand भी बढ़ जा रही है, वो कौन सी गुड्स हैं? complementarygoods. तो बेसिकली हम क्या समझ पा रहे हैं, जब भी जो गुड्स है इनमें एक गुड की price में चेंज आने की वजह से दूसरी गुड पे कुछ ना कुछ अफेक्ट पड़ रहा है, इस रिलेशन को हम क्या बोलते हैं? Cross price affect. Cross कैसे कि एक गुड में चेंज आया, एक गुड के प्राइसेस में चेंज आया, दूसरी गुड की demand अफेक्ट हो गई। हाँ, तो substitutegoods में हमने क्या समझा? substitutegoods में बेसिकली अगर किसी चीज़ का price बढ़ रहा है तो दूसरी गुड की demand क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। और अगर किसी चीज़ का price घट रहा है तो दूसरी गुड की demand क्या हो जाएगी? घट जाएगी। उसी तरीके से जब हम complementarygoods की बात कर रहे हैं, ऐसी गुड्स जो एक दूसरे के साथ साथ यूज़ हो रही हैं, अगर एक गुड का demand बढ़ रहा है तो दूसरे गुड का demand भी क्या हो जाएगा? इंक्रीज कर जाएगा। एक गुड का demand डिक्रीज कर रहा है तो दूसरे गुड का demand भी क्या हो जाएगा? डिक्लाइन कर जाएगा। तो बेसिकली हम समझ रहे हैं कि कैसे ऑल्टरनेटिव गुड्स, जो गुड्स हैं अलग अलग, वो भी demand को अफेक्ट कर सकती है। अच्छा, लास्ट हमारा पॉइंट क्या है? Expectations. एक्सपेक्टेशन से हम क्या समझते हैं कि क्या हम किसी से एक्सपेक्ट कर रहे हैं, राइट, कि हम क्या सोच रहे हैं कि ऐसा हो सकता है या ऐसा हो जाएगा, वो चीज़ भी हमारी demand को अफेक्ट कर रही है। Expectations भी हमारी demand को अफेक्ट कर रही है। कैसे? एग्जाम्पल लेते हैं। अगर मैं आपको बोलूँ कि आपकी जो फेवरेट चॉकलेट ब्रांड है कल से मार्केट में डबल price की हो जाएगी, हाँ, तो आप क्या करोगे? आप आज ही जाओगे और दस पंद्रह जितना भी आपका बजट होगा चॉकलेट्स खरीद लाओगे। तो बेसिकली हमने क्या यहाँ से बिहेवियर ऑब्जर्व किया कि जब हम इन फ्यूचर कुछ ना कुछ अवेलेबिलिटी में चेंज आने वाला है, हम क्या करते हैं उस चीज़ की demand को भी ऑल ऑफ सडनली बढ़ा सकते हैं। हाँ, demand कैसे अफेक्ट हुई यहाँ पर? क्योंकि इन फ्यूचर चॉकलेट्स की अवेलेबिलिटी में फ़र्क आने वाला है, price बढ़ने वाला है, तो हमने क्या किया, आज ही ज़्यादा सारी कलेक्ट करके रख ली, आज ही हमने अपनी demand उसके लिए इंक्रीज़ कर दी। तो एक्सपेक्टेशन से भी हम कह सकते हैं कि जो हमारी गुड्स है, गुड्स का जो demand है वो क्या होता है, अफेक्ट होता है। तो बेसिकली हम समझे कि हमारा जो demand है उसको क्या-क्या factors हैं जो डिटरमाइन करते हैं। तो हम demandfunction में हम क्या-क्या चीज़ें हम हमने पढ़ी हैं। एक तो क्या-क्या अफेक्ट कर रहा है, price अफेक्ट करेगा, price ऑफ ऑल्टरनेट गुड्स या डिफरेंट गुड्स वो अफेक्ट करेगा, Income अफेक्ट करेगी कि आपके पास एक्चुअली में पैसे कितने हैं खर्च करने के लिए, आपका परचेजिंग पावर कितना है, आपकी Expectations वो भी क्या करेंगी, आपकी demand को अफेक्ट करेंगी। लास्ट, Tasteandpreference कि हम क्या प्रेफर करते हैं। तो एज एन इंडिविजुअल ये सारे factors हमारी demand को बनाते हैं। बिल्कुल हमें समझ आया कि कौन-कौन से factors हैं जो हम जब हम इंडिविजुअली demand करने जा रहे हैं तो हमारी demand को अफेक्ट करेंगे। अब ये तो बात हो गई इंडिविजुअल लेवल पे। हम हमेशा से demand को हमने कैसे पढ़ना शुरू किया, एक तो हम इंडिविजुअल पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं और एक अब मार्केट के अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं, राइट। तो अब मार्केट का जो demand है उसको क्या क्या अफेक्ट करेगा, मार्केट का जो हम demandfunction पढ़ने वाले हैं उसको क्या क्या अफेक्ट करेगा। देखो बेसिकली ये सारे factors तो उसको अफेक्ट करने ही वाले हैं, क्योंकि ये these are the things ना जो आपकी demand को बना रही है, आप ही तो मार्केट बनाने वाले हो। बट इसके अलावा और भी दो factors हैं जो कि हमारी मार्केट की demand को अफेक्ट करने वाले हैं। First factor is population size. Commonly हम समझ सकते हैं कि अगर आपकी पॉपुलेशन जो है उसमें चेंज आ, आ जाता है, जैसे कि पहले दस लोग demand कर रहे थे, अब बीस लोग demand कर रहे हैं, तो demand ऑब्वियसली क्या कर जाएगी, इंक्रीज कर जाएगी। तो बेसिकली हमारी जो demand है ना उसको हमारी पॉपुलेशन का साइज क्या करने वाला है, डेफिनेटली क्या करने वाला है, अफेक्ट करने वाला है। तो कॉमन सेंस है, राइट। और क्या फैक्टर है जो हमारी demand को अफेक्ट करेगा, हमारा जो देश है या हमारी जो मार्केट है इसमें income डिस्ट्रीब्यूट कैसे हो रही है, किन लोगों के पास ज़्यादा पैसा है। हाँ, बेसिकली जब हम income डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो अगर हमारी इकोनॉमी में बीस लोग हैं, अगर बीस लोगों के पास income डिस्ट्रीब्यूशन अच्छा है, से फॉर एग्जांपल हमारी इकोनॉमी में टू हंड्रेड रुपीज़ है, राइट। अभी जो टू हंड्रेड रुपीज़ है ट्वेंटी पीपल के पास अच्छे से सर्कुलेटेड है, से एवरीबडी हैव टेन रुपीज़, तो जो demand है वो क्या होगा, बेटर होगा। लेकिन अगर जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इक्विटेबल नहीं है, सबके पास ज़्यादा अच्छे से डिस्ट्रीब्यूशन साइकिल नहीं घूम रहा है, एक जने के पास हंड्रेड रुपीज़ है and rest of the hundred rupees बाकी सब में क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है, उस केस में हमारी demand पे क्या अफेक्ट पड़ेगा, हमारी demand उतनी बेटर नहीं होगी। तो बेसिकली कॉमन एग्जाम्पल से हम क्या समझ रहे हैं कि अगर हम इंडिया की बात कर रहे हैं तो अगर सिर्फ अमीर लोगों के पास, रिच लोगों के पास पैसा कॉन्सेंट्रेटेड होगा, उस केस में अगर हम demand को स्टडी करें, और अगर सारे देश में, सारे देश में पैसे इक्विटेबली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, उस केस पे demand को स्टडी करें तो आप कॉमन सेंस से क्या सोच सकते हो कि किधर demand ज़्यादा होगा। एक तो एक लोग, एक तो एक जना demand कर रहे हैं और एक दस जन demand कर रहे हैं, किस केस में demand बेटर होगी? Obviously in case of ten people. तो बेसिकली हम क्या समझ रहे हैं कि जो हमारा marketdemand है उसको अफेक्ट क्या कर रहा है कि income का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है इकोनॉमी में या मार्केट में। इतनी बात हम बिल्कुल समझ चुके हैं कि market demand function में कौन-कौन से दो factors और ऐड हुए हैं और individual demand function में इंडिविजुअल की demand को कौन-कौन से factors डिटरमाइन कर रहे हैं। बिल्कुल हमें क्लियर हो गया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम lawofdemand के बारे में बात करने वाले हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं, वरना आप हमसे Telegram, Instagram, WhatsApp कहीं भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मिलते हैं, तब तक के लिए keep learning, have a good day.